काफी साहरे पेशेंटש हमारे पास में आते हैं पूस्ते कि क्या डीप्रेशन का इलाज जो है क्या हो जिवन बर करना पड़ेगा है कितनी दिन गुली खाना तो आज मैं आपसे बात करने वाला हूं डिप्रेशन के गुलियों का सेवन इलाज कितनी दिन करना चाहिए कि हमारे चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है मैं डॉक्टर दीपक केड़ेकर मनुविकार सेक्स रोग सम्मों दधा वेशनमक्य तग्यों महराष्ट में आकोला में प्रैक्टिस करता हूँ हлекता है कि डिपरेशन पांच से लेके 15 परतिशज़ लोगों को डिपरेशन ह één ऌतव पर दरे एक समय पर कहीं भी पॉप्यूरेशन के के वजह से हो सकता है या फिर बिना वजह में कुछ प्राब्लिम में तो डिपरी राय। मतलब केमिकज इंभालेंस के बाइन दोखे हो बिद्धिन के बारी हुआ और मेडिसइन हो हो तो मुंऔस है उसमें आरा ए है जो गुरूप वो मेडी सीन है सेलेक्टीव या फिर ट्राइश क्लिक्स है या फिर माव इनिपिटर से तर सी अलग अलग दवाईयां जो है वह दवाईयां हम पिश्ट को देते हैं और दवाईय का डोस पूरा देने के बाद में चार से छे हफ्ते में तो एक्षिली कम से कम तीन अपते में तो उसका फैदा दिखाई जाता है चार से छे अपते में पेशन को पचास से असी प्रतिशाद आराम पड़ता है जैसे वह आराम पड़ता है मगर बीमारी चलो है कंटिनियूस मगर आराम दिखाए जाता है जैसे भूख अच्छी लगना या नीन अच्छी आना या उदासिंता कम होना फिर उस समय होता गया है कि लोग दवाई बंद कर दालते हैं मतलब समझो अभी यहां पे यहां पे है नॉर्मल फेस तो वह ऐसा नीचे गया है अभी डि बंद करते हैं में नॉर्मल तो होई नहीं है वह फिर से नीचे जाएगा और दी जाने के बाद में फिर वैसे कि वैसे बोल देखो फिर से डिप्रेशन आ गया दुबारा हो गया एक्चलियो दुबारा होई नहीं वह पहले वाले है तो फिर यहां दवाई चालू रखे मतल नॉर्मल मतलब 6-9 मेने तक तो वह कंप्लीटली नॉर्मल हो जाएगा पहले जैसा ता वैसा अब सवाल आता है कि अभी क्या दवाई चालू रखना कि नहीं रखना तो यूजिली साइकेटरिस्ट के पास में आप जाते हो और साइकेटरिस्ट आपको दवाई प्रिस्काइ रखो एक साल के बाद में फिर देरे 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 दवाई बंद कर दा लो और फिर एकाद दो मेने में दवाई बंद करके आपका जीवन नार्मल हो जाएगा मतलब अच्छा होने के बाद में फिर से कभी कुछ हो गया साल दो साल इसा कैसा होगया फिर आते हैं धिस्तरब हो जाते फिर से कैसा गए मैं बलता हूं की पिर ही आसकता डा यबेटिस मधिधस जो है मतलब डियबेटिस कंट्रोल में आ गया और कंट्रोल में आ। आ गया शूओर मनॉल sparked qi प्रियसे वो आपने जा सकती क्या मगलेट पृष्य प्रिस से नहीं हो सकता क्या सरदर फिर से इसे तीन साल तक पिशेंट ने दवाई खाना चाहिए एंटेडिप्रेशंट्स अच्छा फिर से अच्छा हो जाएंगा हो छे नौ मेने साल वर अच्छा हो गया अच्छा हो गया तो दवाई बंद कर सकते हैं मगर उसको इदी तीसरा अटेक आ गया डिप्रेशन का वो कभी भी आ सकता है और नहीं भी आ सकता है ऐसा नहीं कि आना ही जाए यह सेकंड या थर्ड एपिसोड तो फिर एंटिप्रेशंट जो जिन्दगी वर उसको खाने पड़ेंगे चुट कर रहा नहीं है और ऐसे कुछ एंटिप्रेशंट जो है कि जिनका साइड इफेक्ट बहुत कम है ऐसे यह आप एंटिप्रेशंट खाते हो या पेशन को प्रिस्काइब मतलब करने के बाद में हो लेता है तो फिर वो जिन्दगी वर भी उसने खाय तो भी कोई प्राब्लिन नहीं है तो इस उसको लेक psychosocial support देते रहते हैं अलग बाद में वही है और self hypnosis भी हम करते रहते है उसको hypnotherapy देते है तो वी सपोर्ट्ट ही सब लाज है और यह इलाज करते है तो वह अपनी खुद की अच्छी जिन्दगी patient जी सकता है तो यहाँ तो इतना ही है कि patient का यह पूरा होना ज़र इतना ही है कि यह दिप्रेशन के पेशन को स्यूसाइड के विचार बार बार आते हैं यह स्यूसाइड का उसने अटेम्ट किया हुआ है और ऐसा लगता है डॉक्टरों को और इसको भी कि निदे कर लेगा है बहुत बार-बार मतलब उसके तरफ भाग रहा है तो इलेक्ट्रो कन्वल्जिव थेरेपी एसीटी देना बहुत ही ज़रूरी है वह इंडिकेशन है उसका क्योंकि दबाई का असर आने को तीन अपते से चार अपते लगते हैं तब तक हम इंतजार नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसमें कुछ भी कम जादा पेशन को हो सकता है तो पेशन डिपरेश तो उसके लिए आप कंसल्टन की हेल्प लेते हैं कांसिलर की हेल्प लेते हैं साइकेडिस की हेल्प लेते हैं तो दुबारा अट्यक आने की संभावना बहुत कम हो जाती है आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो जरूरू सब्सक्राइब करो और बेल का जो चिन्ना था उसके ऊपर आप हिट करो क्लिक करो ताकि आपको मेरे वीडियो सबसे पहली बार आएंगे उसका इंटिमेशन आपको सबसे पहली बार आएंगा आपको अच्छा लगा तो जरूरू उसको लाइक करो काफी साथ लोगों को डिपरेशन मैंने बदाये आपके वाट्सेप के के उपर फेस्बूक के उपर जरू शेर करो अभी तक इतना ही है हमारा जो मिशन है वह है सब के लिए मांजिक स्वास्त्य और वैसन मुक्त भारत उसके लिए आपका भी हाथ लगे आएगा थेंक यू वेरी मच